हेलो स्टूडेंट्स, मैं विवेक रावत आप सभी का अड्डा 247 के CUET प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं बच्चों। और ये, ये quantitative aptitude general test के quantitative aptitude जो कि एक पार्ट है उसकी ट्रिग्नोमेट्री की वन शॉट वीडियो है। हम इस वीडियो में ट्रिग्नोमेट्री के सारे कंसेप्टों को डिस्कस करेंगे और, अ, जैसे कि मैं आपको बता चुका हूं, पहले वाली वीडियो में भी मैंने आपको बोला था, याद रखिए वन शॉट वीडियो में हम प्रैक्टिस कम करते हैं, कंसेप्टों पे डिस्कस ज्यादा करते हैं। तो मैं आपको बता चुका हूं बच्चा, CUET के एग्जाम की डेट आप जानते ही हैं, मई में एग्जाम होने वाला है, टाइम बिल्कुल भी नहीं है। अपनी प्रिपरेशन बिल्कुल दमदार तरीके से स्टार्ट कर दो, पूरी जान झोंक दो। आप, आप चाहते हैं कि आपको जो भी डाउट वगैरह आए, सारे डाउट क्लियर हों, सारे कंसेप्ट रिवाइज हों, एग्जाम के टाइम पे रिवीजन बैच भी मिल जाए, सब कुछ मिल जाए, तो बच्चा उसका एकमात्र तरीका मैं आपको बता चुका हूं। मैं एक बार दोबारा बता, बता देता हूं। उसका बच्चा एकमात्र तरीका है, आपको मिलने वाला है महापैक में प्रॉफिट। तो महापैक चाहे वो साइंस का हो, चाहे वो कॉमर्स का हो, चाहे वो ह्यूमैनिटीज के हो बच्चा, आप Y six nine six S code लगाकर इसमें एनरोल कर सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को नई डायरेक्शन दे सकते हैं। या फिर अगर आप चाहते हैं बच्चा, अ, नया बैच हमारा स्टार्ट हुआ है अभी 7 फेब से ही, ज़्यादा दिन नहीं हुए, 3 4 7 8 दिन हुए हैं, आप इसमें भी अपने को एनरोल कर सकते हैं। और ये है जीटी फाउंडेशन में अपने को एनरोल कर सकते हैं Y six nine six S लगाकर, ठीक है बच्चा। और ये सेपरेट इंडिविजुअल बैच है, इनमें भी आप एनरोल कर सकते हैं। चलिए बिल्कुल डिले नहीं करते और ट्रिग्नोमेट्री के खजाना, ट्रिग्नोमेट्री के वन शॉट वीडियो के खजाने को खोलते हैं, ठीक है। तो मैं स्टार्ट कर रहा हूं कंसेप्ट नंबर 1, पहले, अ, कंसेप्ट से या फिर पहले, अ, टाइप से कुछ भी बोल सकते हो। तो अलग-अलग कंसेप्ट है, सीधा-सीधा स्टार्ट करेंगे। नंबर 1, तो मैं यहां लिखता रहूंगा कौन कितने कंसेप्ट हम पढ़ चुके हैं। कंसेप्ट नंबर 1 सभी जानते हैं, जब कोई राइट एंगल ट्रायंगल होता है बच्चा, ये बेस होता है मतलब आधार, ये परपेंडिकुलर लंब और ये हाइपोटेनस कर्ण होता है। नहीं मालूम है आपको, अगर आपने 8 9 में नहीं पढ़ी है तो इतना समझ लीजिए, हिंदी मीडियम वाले बोलते हैं लाल अपॉन काका, ला एल मतलब लंब, ए मतलब आधार, के मतलब कर्ण। इंग्लिश वाले तो, इंग्लिश वाले बच्चे, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे बोलते हैं पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, perpendicular base, perpendicular hypotenuse, hypotenuse base, या आप बोल सकते हैं पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा, कुछ भी आप यूज कर सकते हैं जो आपको सुटेबल लगे। पहला पॉइंट, पहला वाला जो डेटा रिप्रेजेंट करता है बच्चा वो साइन थीटा को, दूसरा वाला जो डेटा रिप्रेजेंट करता है कॉस थीटा को, तीसरा वाला रिप्रेजेंट करता है टेन थीटा को, ठीक है बच्चा। तो साइन थीटा होता है परपेंडिकुलर, लंब बटे कर्ण, perpendicular upon hypotenuse, number 1। Cos theta होता है base upon hypotenuse, tan theta होता है perpendicular upon base. Cos, uh, sine का उल्टा कॉसेक थीटा होता है, तो कॉसेक थीटा कितना हो गया 1 upon sine theta, sec theta कितना हो गया 1 अपॉन कॉस थीटा, और कॉट थीटा कितना हो गया 1 अपॉन टेन थीटा। पर समझ गए ना, साइन का उल्टा कॉसेक होता है, कॉसेक सेक का उल्टा कॉस होता है, टेन का उल्टा कॉट होता है। बड़ी क्लियर सी बात है। दूसरा, यही मैंने अलग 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 अगली स्लाइड में भी समझाया है।
बात करें आप ये कंपटीशन का एग्जाम है, इसमें इतना टाइम नहीं होता कि आप एग्जाम में जाएंगे और इसकी टेबल बनाएंगे। आपको पूरी टेबल की नॉलेज होनी चाहिए, टेबल आपको रटी होनी चाहिए। आप वहां इतना टाइम नहीं कि आप इसको बनाएं, ठीक है। जैसे sine thirty one by two, sine forty five one by root two, मैं थोड़ा साइड हो जाता हूँ, आप चाहते हो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। सीधा स्टार्ट करते हैं नंबर वन। हाँ, हम आगे कर रहे हैं, पहली वैरायटी क्वेश्चन देख रहे हैं, एंगल बेस्ड क्वेश्चन कैसे होते हैं। एंगल बेस्ड क्वेश्चन, आइए क्वेश्चन नंबर वन मान लेते हैं ये है sine forty five sine thirty cos forty five cos thirty. सीधा कुछ भी नहीं है, एंगल बेस्ड वैल्यू पुट कर दो। साइन फोर्टी फाइव बच्चा कितना होता है वन बाई रूट टू, और साइन थर्टी कितना होता है one by two, cos forty five one by root two, और कॉस थर्टी कितना होता है root three by two. Comment करिए फटाफट, cos thirty root three by two, cos साठ वन बाई टू। तो ये हो गया one by two root two और ये हो गया root three by two root two. Overall क्या आ गया root three plus one upon two root two. Comment करो, that is the single value based question. बहुत इजी है, कुछ भी टफ नहीं है। बोलिए क्या सबको क्लैरिटी है? ठीक है, आसान है। आइए एक क्वेश्चन और लेते हैं इसका बच्चा। साइन साठ बराबर साइन साठ इंटू कॉस साठ प्लस कॉस साठ प्लस के साइन तीस कितना हुआ? साइन साठ होता है बच्चा root three divide by two, cos तीस भी होता है root three divide by two, cos साठ वन बाई टू, साइन तीस वन बाई टू। बोलिए तो ये हो गया थ्री बाई फोर, ये हो गया वन बाई फोर, ये हो गया फोर बाई फोर, ये हो गया आपका वन। आई थिंक ये आपको सबको अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। आराम से देखो और नोटिस करो, सबसे आसान टाइप है, कुछ भी नहीं है, बिल्कुल इजी टाइप है। इसी टाइप के क्वेश्चन आप और भी, मैं सारे क्वेश्चन तो बच्चा नहीं कर पाऊंगा, आप जानते हैं ये एज ए कंसेप्ट की क्लास है, वन शॉट वीडियो में हम सारे कंसेप्ट लेंगे, तो यहां जो कुछ और क्वेश्चन होंगे मैं आपको होमवर्क के लिए दे दूंगा। इसमें थोड़ा सा चेंज कभी कभी ऐसा आ जाता है, three sine two sine theta by two बराबर वन, तो two sine theta by two equal to one है, वो कह रहा है थीटा कितना होगा, तो बच्चा साइन थीटा बाई टू बराबर वन बाई टू और वन बाई टू होता है साइन तीस, तो थीटा बाई टू बराबर तीस, तो थीटा बराबर साठ। कमेंट करो हाँ या ना, थीटा बराबर तीस, थीटा बराबर साठ। क्या क्लैरिटी है? बोलिए। ऐसे क्वेश्चन बहुत सारे बन जाते हैं। Number two, type number two, trigonometric ratio based question. Trigonometric ratio based question कैसे होते हैं? आइए, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में आपको बेसिक फॉर्मूले तो आपको पता ही होना चाहिए, that is the sine square theta plus cos square theta बराबर one, sec square theta minus tan square theta equal to one, cosec square theta minus cot square theta equal to one. क्या होता है ट्रिग्नोमेट्रिक बेस रेशियो, एक बार समझते हैं।
सबसे अच्छा है अगर आपने ज्योमेट्री को पढ़ा है तो आप जानते हैं ट्रिपलेट होते हैं, तो आपको ट्रिपलेट की नॉलेज होनी चाहिए। ट्रिपलेट क्या होते हैं? वो तीन साइड जो राइट एंगल ट्रायंगल को सेटिस्फाई करें। फॉर एग्जांपल मान लेते हैं तीन चार पांच, अगर ये तीन है और ये चार है, कुछ भी हो सकता है, बेस फोर भी हो सकता है, परपेंडिकुलर थ्री भी हो सकता है। अगर ये तीन चार है तो ये कंफर्म है ये पांच होगा। क्यों होगा? पाइथागोरस थ्योरम से। रूट थ्री का स्क्वायर नाइन, रूट फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, नाइन ट्वेंटी फाइव का रूट पांच, तीन चार पांच। तो ऐसे अगर आपको ये ट्रिपलेट याद करोगे तो हमें थोड़ा सा आसानी हो जाती है पहचानने में। इस पे सीरीज भी आती है और भी क्वेश्चन बनते हैं। तो ट्रिपलेट तीन चार पांच है, पांच बारह तेरह, सात चौबीस पच्चीस, नौ चालीस इकतालीस, ग्यारह साठ इकसठ, आठ पंद्रह सत्रह, ये सारे ट्रिपलेट बनाते हैं। तो ट्रिपलेट का यूज क्या है और हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो बेस किसको बोल रहे हैं, आइए समझते हैं। मान लेते हैं कॉस थीटा बराबर थ्री अपॉन फाइव, तो आपको पंडित बद्री प्रसाद वाला अगर ना हो तो ऐसे लिख लिया करो। अब देखो कॉस थीटा की वैल्यू है थ्री अपॉन फाइव, इस फंक्शन की वैल्यू बतानी है तो मैं एक ट्रायंगल बना लेता हूं। देखो कैसे बनाते हैं triangle, right angle triangle. Cos theta बराबर क्या होता है? Base upon hypotenuse, base upon hypotenuse. Base अगर तीन है और ये थीटा है तो हाइपोटेनियस पांच, पांच होगा। अब देखो हमें ट्रिपलेट याद करने का प्रॉफिट मिल गया। अगर ये तीन है पांच है तो ये चार होगा बच्चा, होगा कि नहीं? पूछा है sine theta minus cot theta कितना होगा, वैल्यू पुट करते हैं। साइन थीटा कितना होता है? Sine theta perpendicular upon hypotenuse, sine theta perpendicular, value put करें, साइन थीटा होता है perpendicular upon hypotenuse, four upon five minus two. Cot theta reverse होता है, साइन कॉस टेन, कॉट होता है बेस अपॉन परपेंडिकुलर, बेस कितना है थ्री, परपेंडिकुलर कितना है फोर, और टेन होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस फोर अपॉन थ्री। आसान है, कोई इतना टफ नहीं है। वैल्यू पुट कर लेते हैं, पांच और चार का एलसीएम बीस हो गया, five twenty, four twenty, four sixteen, five fifteen upon eight by three, one upon twenty, eight upon three, three upon one sixty. बताइए क्या क्लैरिटी है? एक बार फटाफट कमेंट करो, यस और नॉट. क्या सबको क्लियर है? बोलिए बोलिए बोलिए, हाँ या ना। क्लियर? ठीक है, आसान है, कोई इतना टिपिकल नहीं है। चलिए एक और मैं वैल्यू पुट निकालना चाहूंगा, ऐसा क्वेश्चन एक और करते हैं बच्चा।
देखिए साइन थीटा बराबर दे रखा है जैसे उसने थ्री बाई फोर, और इसको आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं। साइन थीटा थ्री बाई फोर है तो ये देखो आपको पता है cosec square theta minus cot square theta one होता है, तो ये तो वन ही हो गया, upon sec square theta minus tan square theta one होता है। सोचो जब sec square theta minus tan square theta one है तो sec square theta minus one बराबर टेन स्क्वायर थीटा, तो टेन स्क्वायर थीटा का वर्गमूल हो गया टेन थीटा, और टेन थीटा ऊपर पहुंचेगा बढ़ेगा कॉट थीटा। बताइए समझ पा रहे हैं? सीधा फंडा, sec square theta minus tan square theta equal to one, तो sec square theta minus one बराबर tan square theta, under root की वजह से टेन थीटा, ऊपर पहुंचा कॉट थीटा। साइन थीटा क्या होता है? लंब बटे कर्ण, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, परपेंडिकुलर। ये है, ऐसे लिख लिया करो, ये थ्री, इसको थोड़ा सही कर लो, ये करेक्ट कर लो, थोड़ा कैलकुलेशन आसान हो जाएगी क्योंकि ऑड नंबर लेंगे यहाँ पर, आसान कर लो। 99% जब भी वो हाइपोटेनस देगा वो इजी देगा, ऑड ना दे, देने को तो कुछ भी दे सकता है, जनरली नहीं देता। तो परपेंडिकुलर आप हाइपोटेनस तीन और पांच, तो ये हो गया चार। कमेंट करो फटाफट यस और नॉट। पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। Sine cos tan perpendicular upon base, perpendicular three upon four, तो कॉट थीटा कितना हो गया फोर अपॉन थ्री। कमेंट करें यस और नॉट। बोलो बच्चा आराम से इसको देखिए, दो कंसेप्ट हैं ये, दूसरा और बताइए क्या ये क्लियर है, क्या ये क्लियर है? कंसेप्ट नंबर थर्ड, तीसरे कंसेप्ट की तरफ चलते हुए, concept number third theorem based question. आइए थ्योरम बेस्ड क्वेश्चन क्या होता है, थ्योरम क्या कहता है? थ्योरम के अकॉर्डिंग, थ्योरम का स्टेटमेंट है, अगर दो एंगल का सम कभी भी 90 डिग्री हो, ध्यान रखना, अगर दो एंगल का सम कभी भी 90 डिग्री हो तो 10 into into tan alpha, alpha plus beta 90 है तो tan alpha into tan beta हमेशा 1 होगा। क्यों होगा सर? जब आप अल्फा प्लस बीटा वाई का आंसर दे रहा हूं, क्यों होगा? अल्फा प्लस बीटा बराबर 90 है तो बीटा बराबर कितना हुआ 90 माइनस अल्फा, कॉमन सी बात है। बीटा 90 माइनस अल्फा है तो ये टेन अल्फा और बीटा हो गया टेन 90 माइनस अल्फा, और आप इतना जानते हैं tan alpha tan 90 minus alpha cot alpha होता है। ये कैसे होता है इसको हम आगे डिस्कस करेंगे। तो टेन अल्फा से cot alpha cancel, that is one. तो आपको ये याद रखना है, इतना टाइम नहीं कि आप इसको वहां सॉल्व करें, पता होना चाहिए tan alpha into tan beta equal to one है तो अल्फा प्लस बीटा हमेशा कितना होगा 90। कमेंट करो हाँ या ना।
बोलिए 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 फटाफट। ठीक है बच्चा, दूसरा आइए इसकी एप्लीकेशन देखते हैं कैसे होगा। ये जब भी क्वेश्चन बनते हैं थ्योरम से किसी ना किसी लॉजिक पे बनते हैं, कुछ ना कुछ वो शॉर्ट करना चाहता है। इसी शॉर्ट को बचाने के लिए मैं आपको बता रहा हूं कैसे हमें करना है। क्वेश्चन है टेन पांच, टेन पच्चीस, टेन पीच, तीस, टेन पैंसठ, टेन पिचासी, ये चार ऑप्शन है। याद रखो जब भी टेन के क्वेश्चन में ऑड नंबर आ जाए, जैसे टेन सिक्सटी फाइव, इसका कोई लॉजिक नहीं है, टेन सिक्सटी फाइव सॉल्व नहीं हो सकता। अगर ये आ रहा है तो इसके पीछे सेम थ्योरम छुपी हुई है। मैंने क्या बताया था, tan alpha into tan beta one होता है अगर अल्फा प्लस बीटा बराबर होगा 90 डिग्री। बोलो यस और नॉट। अगर अल्फा प्लस बीटा 90 है तो tan alpha into tan beta one होता। अब ध्यान से देखना इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। दो एंगल का सम अगर 90 है तो देखिए टेन फाइव और टेन एट्टी फाइव, नाइनटी तो एंगल हो गया one, tan twenty five, tan sixty five, ninety angle हो गया वन, और टेन थर्टी होता one upon root three. Right answer हो गया वन अपॉन रूट थ्री। बोलो फटाफट यस और नॉट। बोलिए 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 बच्चा, ये क्वेश्चन बार बार कभी कभी पूछ लिए जाते हैं। अब देखो ये कितना प्यारा क्वेश्चन है, कितने हिसाब से बेहिसाब पूछा जाता है, बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। कितना प्यारा क्वेश्चन है। Tan x plus y into tan x minus y बराबर वन, तो tan two x upon three कितना होगा? Tan x plus y into tan x minus y. अब सोचो वही क्वेश्चन है देखा जाए तो, x प्लस वाई अगर 90 है तो टेन ए टेन बी कितना होगा वन, और अगर tan A tan B one है तो ऑटोमेटिक x प्लस वाई कितना होगा 90। तो ये अल्फा है, ये बीटा है, तो x plus y plus x minus y बराबर कितना होगा 90, y से y कैंसिल, x बराबर 45 क्योंकि 2x बराबर 90। जब x बराबर 45 तो tan two into forty five divide by three, पंद्रह तीन पैंतालीस, पंद्रह दूनी तीस, टेन तीस बराबर one upon root three. Comment करिए फटाफट यस और नॉट। बोलो बोलो बोलो। आई थिंक सबको क्लियर हो पा रहा है। जिसको बच्चा थोड़ा सा आपको दो दो बार वीडियो देखने की जरूरत होगी, ठीक है। Theorem number two, theorem number two, दूसरी थ्योरम ये कहती है अगर अल्फा प्लस बीटा का मान 90 है, सम फिर वही 90 है, तब sine square alpha plus sine square beta हो या cos square alpha cos square beta हो, दोनों ध्यान रखना। Sine square alpha plus sine square beta हो या cos square alpha cos square beta हो, दोनों की वैल्यू कितनी होगी वन। बोलो यस और नॉट। अगर अल्फा प्लस बीटा बराबर 90 है तो sine square alpha plus sine square beta या cos square alpha plus cos square beta, दोनों की वैल्यू होगी वन। बोलिए हाँ या ना। क्या क्लैरिटी है? क्लियर? आ जाओ क्वेश्चन पर आते हैं।
Sine square 39 plus sine square 51। अब देखो सिंपल सा, मेरा क्या फंडा था, अगर अल्फा प्लस बीटा 90 है तो 39 और 51 90, तो वैल्यू कितनी हो गई 1, झंझट ही खत्म, सिंपल शॉर्ट, यस और नॉट। अब देखिए तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो आपके बनेंगे। एक थ्योरम और है बच्चा, ये थ्योरम भी देख लेते हैं जस्ट ओवरव्यू में। साइन ए बराबर कॉस बी, ये थ्योरम है, sine A equal to cos B हो, tan A equal to cot B हो, cosec A equal to sec B हो, sine A equal to cos B हो, tan A equal to cot B हो, cosec A equal to sec B हो, तो अल्फा प्लस बीटा या ए बी 90 होगा। या ए बी अगर 90 है तो साइन ए बराबर कॉस ए होगा, टेन ए बराबर कॉट बी होगा, कॉसेक ए बराबर सेक बी। ये थ्योरम है, तीन थ्योरम है, ठीक है। जैसे कई बार क्वेश्चन आ जाता है ये cosec seven theta equal to sec three theta, theta कितना है, ये दोनों इक्वल टू होंगे ही कभी तभी। देखिए मैंने बोला था साइन ए बराबर कॉस ए हो, कॉस बी हो, टेन ए बराबर कॉट बी हो, कॉसेक ए, कॉसेक और सेक वाले दिया रखा है उस क्वेश्चन में, ये दोनों इक्वल ही तभी होंगे जब सेवन थीटा प्लस थ्री थीटा बराबर नाइनटी, तो थीटा बराबर नाइन डिग्री। ऐसे वो कुछ भी पूछ सकता है, ठीक है बच्चा, आई होप इसको आप समझे होंगे। चलिए एल्जेब्रिक फंक्शन पे, ट्रिग्नोमेट्रिक एल्जेब्रिक फंक्शन पे क्वेश्चन कैसे आते हैं, आसान है, ये आप एल्जेब्रा में पढ़ भी चुके हैं, निपटाते हैं इसको कैसे होता है। एल्जेब्रिक फंक्शन, कोई फंक्शन है sine theta plus cosec theta बराबर टू, तो पूछ रहा है साइन की सौ थीटा प्लस कॉसेक की सौ थीटा कितना होगा। देखो आप जानते हैं x plus one upon x बराबर टू होता है, ये हम एल्जेब्रा में कितना बार डिस्कस कर चुके हैं। अगर x plus one upon x two होता है, आप इसको डिटेल में सॉल्व कर लो, क्वाड्रेटिक बना लो, तो भी x बराबर वन आएगा, वन आ जाएगा। या दुनिया का एकमात्र ऐसा नंबर जिसमें उसी का उल्टा जोड़ने पर वन आ जाए, इसमें सोचना नहीं होता, होता ही x वन है, वो बनेगा ही तभी। तो ये ऐसा है sine theta one upon sine theta बराबर दो, तो साइन की पावर सौ थीटा वन अपॉन साइन की पावर सौ थीटा बराबर कितना होगा, तो साइन दो है तो साइन थीटा बराबर कितना है वन, वन प्लस वन दो, तो साइन थीटा वन की पावर सौ वन होगा, वन की पावर सौ वन होगा, वन प्लस वन दो। कमेंट करो फटाफट यस और नॉट, बोलो बोलो बोलो, क्लैरिटी, कोई डाउट किसी को? चले ऐसे ही इस क्वेश्चन पे भी बनता है, tan theta plus cot theta बराबर टू, तो टेन की पावर दो, जहां भी x plus one upon x वाली फॉर्मेट बन रहा है तो इसका आंसर भी दो हो जाएगा, क्योंकि टेन थीटा बराबर वन हो जाएगा और one plus one two. I think आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए बेसिक्स ऑफ क्वांट देख लेते हैं, बेसिक्स ऑफ क्वाड्रेंट, ये बहुत जरूरी है, ये थोड़ा सा टेढ़ा टफ पोर्शन है, ये टफ है।
ठीक है, अभी मैंने आपने देखा एक फंडा बताया था मैंने कि साइन 90 माइनस थीटा, आप अगर बैकग्राउंड से हो तो आप जानते होंगे sine 90 minus theta cos theta होता है। ये होता कैसे है? ये sine 90 minus theta cos theta होता है। ये होता कैसे है, ये बदलता कैसे है, ये कब बदलता है, क्यों बदलता है, ये सब मैं डिस्कस करने जा रहा हूं। क्वाड्रेंट में बहुत सारी चीजें हैं जो मुझे समझानी है, तो आइए पहली चीज समझते हैं, पार्ट नंबर वन। सबसे पहला पार्ट नंबर वन मैं ऐसे बोलूंगा कि ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये zero zero origin. Part number one ये कहता है कि जीरो से लेके 90 डिग्री एंगल यहां आएंगे, जीरो से नब्बे, नब्बे से ज्यादा वाला यहां आएंगे, जीरो से नब्बे यहां आएंगे, नब्बे से एक सौ अस्सी यहां आएंगे, एक सौ अस्सी से दो सौ सत्तर यहां आएंगे, दो सौ सत्तर से तीन सौ साठ यहां आएंगे। I think इतना आपको क्लियर है। अगर मैं बोलूं नब्बे से कम वाले एंगल कहां आएंगे, वो यहां आएंगे, 90 माइनस थीटा। नब्बे से एक सौ अस्सी से नब्बे से एक सौ अस्सी, वन एट्टी माइनस थीटा, एक सौ अस्सी से कम वाले एंगल कहां आएंगे, यहां आएंगे। दो सौ सत्तर से कम वाले एंगल यहां आएंगे, तीन सौ साठ से कम वाले एंगल यहां आएंगे। तीन सौ साठ यहां है तो हम जो भी है रोटेशन थ्री सिक्सटी के डिग्री में जितने भी एंगल आएंगे थ्री सिक्सटी प्लस, वो सारे घूम के इसी कोऑर्डिनेट में आ जाते हैं। तो जनरली बोला जाता है, आप इसको याद रखना है कि थ्री सिक्सटी प्लस थीटा कहां आएगा, यहां आएगा। अब देखो दो सौ सत्तर प्लस थीटा, दो सौ सत्तर तक यहां है तो दो सौ सत्तर प्लस थीटा यहां आएगा। अब देखो नब्बे और नब्बे माइनस थीटा या नब्बे प्लस थीटा कहां आएगा, यहां आएगा, क्योंकि नब्बे से ज्यादा वाला है। ऐसे एक सौ अस्सी प्लस थीटा कहां आएगा, एक सौ अस्सी प्लस थीटा यहां आएगा। बोलिए एक चीज याद रखनी है जो इसमें ज्यादा प्रॉब्लम करती है, तीन सौ साठ से ज्यादा वाले यहां आएंगे। कुछ बच्चे ऐसा ना सोचे कि घूम के कहां जाएंगे, वो यहां आएंगे। और न-, जीरो से कम वाले एंगल यहां आएंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। जीरो से कम, मैं बोल दूं माइनस के पांच, माइनस के छह, वो सारे यहां आएंगे। ये फर्स्ट पार्ट है इसका। I think आप समझ गए होंगे इसको। एक बार दोबारा देखना, पार्ट नंबर टू समझाते हैं। अब पार्ट नंबर टू ये आता है कि कौन कब पॉजिटिव होता है, कौन कब निगेटिव होता है, कहां कहां। मैं इसको समझाता हूं, फिर मैं रीजन बताऊंगा। ये दूसरा पार्ट है। पहले क्वाड्रेंट में सारे पॉजिटिव होते हैं, दूसरे क्वाड्रेंट में साइन और कॉसेक पॉजिटिव होते हैं, तीसरे क्वाड्रेंट में टेन और कॉट पॉजिटिव होते हैं, चौथे क्वाड्रेंट में कॉस और सेक पॉजिटिव होते हैं और सारे नेगेटिव। इसमें इन दोनों को छोड़ के सारे नेगेटिव, इसमें इन दोनों को छोड़ के सारे नेगेटिव, इसमें सारे पॉजिटिव। कोई बच्चे ये पूछ सकता है सर ऐसा क्यों होता है? इसका रीजन ये होता है, फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं ओरिजिन है जीरो जीरो, ये पॉइंट है एक्स कॉमा वाई, ये पॉइंट है एक्स कॉमा वाई, तो ये एक्स हुआ ये वाई हुआ, तो दोनों फर्स्ट क्वाड्रेंट में दोनों पॉजिटिव होंगे। अब देखो अगर मैं इस क्वाड्रेंट पे आऊंगा तो ये एक्स एक्सिस है, ये हो जाएगा माइनस के एक्स एक्सिस, ये हो जाएगा प्लस के वाई। अब जब इसकी ये माइनस के एक्स है, ये प्लस के वाई, राइट एंगल ट्रायंगल बना। अब ये हाइपोटेनियस होगा under root x square plus y square, और हाइपोटेनियस हमेशा प्लस होगा क्योंकि अंडर रूट की वैल्यू प्लस होती है। अब इसमें परपेंडिकुलर भी प्लस है, हाइपोटेनियस भी प्लस है, इन दोनों में परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस केवल दो दो में आते हैं, साइन और कॉसेक में। इस वजह से यहां केवल साइन और कॉसेक पॉजिटिव होते हैं और सब निगेटिव होते हैं। ऐसे ही टेन और कॉट में यहां बनाएगा और कॉस और सेक में यहां बनाएगा। ये रीजन है, आप रीजन को स्किप कर सकते हैं। ये था मुझे दूसरा पोर्शन जो मैंने इसमें समझाया। पहले में मैंने एंगल बताए, दूसरे में कौन का पॉजिटिव, कौन से क्वाड्रेंट में निगेटिव। तीसरा नंबर थर्ड, नंबर थर्ड समझना, ये नंबर थर्ड मान लेते हैं राइट एंगल ट्रायंगल है, ये थीटा है, ये 90 है, ये थीटा है और ये 90 है, तो ये वाला एंगल क्या होगा, 180 में से 90 प्लस थीटा माइनस करेंगे, 90 माइनस थीटा। अगर मैं साइन थीटा लगाता हूं, देखो ध्यान रखना, अगर मैं साइन थीटा लगाता हूं, कोई भी थीटा लगाते हैं तो बेस ये होता है, परपेंडिकुलर ये होता है, हाइपोटेनियस ये होता है। अगर मैं साइन थीटा लगाता हूं तो साइन थीटा होता है x upon z, x upon z, perpendicular upon base hypotenuse. अगर मैं cos 90 माइनस थीटा लगाता हूं, क्यों लगा रहे हो सर? प्रूफ करने के लिए एक चीज। अगर मैं cos 90 माइनस थीटा, जब मैं 90 माइनस थीटा की बात करूं, अब मेरा बेस ये होगा, तो बेस ये होगा, हाइपोटेनियस ये होगा, बेस ये होगा, हाइपोटेनियस। तो cos होता है base upon hypotenuse, x base x upon z. आपने देखा ये भी x अपॉन z है और ये भी x अपॉन z है, इसका मतलब sine theta cos 90 minus theta के इक्वल होता है। इसका मतलब क्या हुआ, कोई बच्चा बोल सकता है कि सर cos 90 माइनस थीटा साइन में बदल गया, cos 90 माइनस थीटा था और वो साइन बन गया, बिल्कुल ये प्रूफ था। कौन किस में कब बदलता है, अब ये आता है cos 90 माइनस थीटा साइन में बदला, कौन किस में चेंज होगा, कौन कब बदलेगा नहीं बदलेगा, यही कंसेप्ट है। आइए, cos साइन में बदलता है, tan कॉट में बदलता है, cosec sec में बदलता है, ये ध्यान रखना है। इसका प्रूफ ये वाला है। आप पूछो सर इसका प्रूफ क्या है, ये वाला है इसका। तो कौन किस में बदलता है, cos साइन में बदलता है, tan कॉट में बदलता है, cosec sec में बदलता है। दूसरा पॉइंट बच्चा, ये कब बदलते हैं, हर बार नहीं बदलते, कब बदलते हैं, जब जब ऑड मल्टीपल होंगे, 90 के ऑड मल्टीपल, 90 के ऑड का मतलब, ऑड का मतलब 1 3 5, जब 1 3 5 7 से 90 की गुणा होगी तब तब बदलेगा। जब इवन मल्टीपल होंगे तो नहीं बदलेगा। इवन मल्टीपल 2 4 6, 92 जा नहीं बदलेगा, 92 4 जा 360 नहीं बदलेगा, 96 जा 540 नहीं बदलेगा। ऑड मल्टीपल में बदलेगा, इवन मल्टीपल में नहीं बदलेगा। आई थिंक ये सबको क्लैरिटी है, ठीक है बच्चा, ये मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट। अब मैं इसका एक एग्जांपल ले लेता हूं, जहां से देखिए इस चीज को समझते हैं।
अब एग्जाम्पल से समझते हैं, एक चीज को समझाने के लिए देखिए कितनी चीजें। सबसे पहले मान लेते हैं cos 90 माइनस थीटा कैसे बदलता है, ध्यान से देखना। Cos 90 माइनस थीटा, अभी इसमें मत देखना, रिजल्ट है, मैं इसको प्रूफ करता हूं। सबसे पहले आप देखो cos 90 minus theta, 90 minus theta even multiple है या ऑड मल्टीपल? ऑड मल्टीपल। क्यों, कैसे पता चला? ऑड नंबर से मल्टीप्लाई, एक ऑड नंबर है तो इसका मतलब बदलेगा। ये तो क्लियर हो गया, चेंज होगा। और ये किसमें चेंज होगा? मैंने आपको टेबल बताया था, कॉस साइन में बदलता है, तो कॉस साइन में बदल जाएगा। इसका मतलब, इसका मतलब कॉस साइन में बदल गया। अब ये बदलने से पहले आपको पता होना चाहिए कॉस 90 माइनस थीटा कौन से क्वाड्रेंट की बात हो रही है, फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात हो रही है। और फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारे पॉजिटिव होता है, कोई सोचने वाली बात ही नहीं है। फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारे पॉजिटिव होते हैं, यस और नॉट। आइए जैसे cosec 270 प्लस थीटा को लेते हैं, देखो इसको समझो, 270 प्लस थीटा कौन सा क्वाड्रेंट है? 270 प्लस थीटा, ये अगर आप ध्यान से देखें ये है आपका fourth quadrant, 270 plus theta fourth quadrant है, 270 प्लस थीटा फोर्थ क्वाड्रेंट है। और अगर ये फोर्थ क्वाड्रेंट है तो देखिए 270 इवन मल्टीपल है या ऑड मल्टीपल? 270 इवन मल्टीपल है या ऑड मल्टीपल? ऑड मल्टीपल। कैसे? 93 जा, तीन ऑड नंबर है, तो ये बदलेगा। और कॉसेक सेक में बदलता है, कैसे पता चला कॉसेक सेक में बदलता है? मैंने ट्री बताया था, कॉसेक सेक में बदलता है। अब मुझे बदलने से पहले ध्यान रखना पड़ेगा कॉसेक सेक में बदलता है। अब मुझे नोटिस एक चीज का करना है, ध्यान से देखिए, cosec theta 270 plus theta, 270 plus theta का मतलब क्या होता है? 270 प्लस थीटा का मतलब हो गया कि ये वाला, और इसमें कौन कौन पॉजिटिव होते हैं? 270 प्लस थीटा कौन कौन पॉजिटिव होते हैं? कॉस और सेक पॉजिटिव होते हैं। जो एंगल गिवन होता है कॉसेक थीटा, देखो इसमें कौन सा एंगल गिवन था, इस चीज को ध्यान रखना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। जो एंगल गिवन होता है इसको देखते हैं कि इस क्वाड्रेंट में ये पॉजिटिव है या निगेटिव। जो एंगल, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ा, दोनों पॉजिटिव थे, दोनों फर्स्ट क्वाड्रेंट में थे। जो एंगल गिवन होता है उसको देखते हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट में पॉजिटिव है negative. 270 plus theta fourth quadrant है और फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉसेक निगेटिव होता है, तो दैट इज द माइनस के कॉसेक, माइनस के सेक थीटा। ये थोड़ा सा टेढ़ा है, मुझे पता है, सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आती है बच्चों को। जितने भी तीन चार कंसेप्ट बताएँ सारे अच्छे से देखना, एक बार रिवाइज करना, आपको सब क्लियर हो जाएगा। ये था इसका चौथा कंसेप्ट। तो क्वाड्रेंट में चार कंसेप्ट। आइए इसको एप्लीकेशन देखते हैं इसकी।
इसको एप्लीकेशन करने से पहले दो फैक्ट और बता दूं। Sine 360 into N plus theta, 360 के जो भी मल्टीपल में होंगे हमेशा पॉजिटिव आता है।
अलंकार इस प्रकार की
दूसरा sine minus theta, cos minus theta, tan minus theta, minus वाला एंगल, माइनस वाला एंगल फोर्थ क्वाड्रेंट होता है और फोर्थ क्वाड्रेंट में केवल सेक और कॉस पॉजिटिव होता है और सारे निगेटिव होते हैं।
अलंकार मतलब दिया जाता है भूषण या सजावट।
ठीक है, चलिए मान लेते हैं कॉस, कॉसेक 405 की वैल्यू निकालनी है। अब देखो कैसे निकालते हैं। तो सर इसको मैं ब्रेक कर सकता हूं, कॉसेक 360 प्लस के 45। सर ये तो इवन मल्टीपल है, तो इवन मल्टीपल चेंज नहीं होते, तो रहेगा कॉसेक 45। और ये कौन सा क्वाड्रेंट है? फर्स्ट क्वाड्रेंट है। फर्स्ट क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है और कॉसेक 45, 45, साइन 45 का उल्टा होता है, साइन 45 1 बाई रूट टू, तो कॉसेक 45 रूट टू। कमेंट करो यस और नॉट।
तो अलंकार के हमने सामान्य से तीन भेद देखे
ठीक है बच्चा, साइन 120, साइन 120 को कैसे तोड़ेंगे? 90 प्लस 30। अच्छा क्या मैं इसको 180 माइनस 60 में तोड़ सकता हूं? बिल्कुल तोड़ सकता हूं, किसी में भी तोड़ सकते हैं। साइन 90 प्लस 30 कौन सा कोऑर्डिनेट है? इवन ऑड मल्टीपल है, 1 से गुणा हो रही है तो साइन बदलता है कॉस थीटा में, कॉस 30। देख ध्यान रखना, कुछ बच्चे कंफ्यूज होते हैं, साइन उल्टा होता है कॉसेक का लेकिन बदलता है कॉस में, तो यह है कॉस 30। सेकंड वाला क्वाड्रेंट है और सेकंड वाले में साइन क्या होता है? Negative, that is the minus cos 30। और सेकंड वाला, इसको ध्यान रखना, 90 प्लस थीटा सेकंड वाले में, सेकंड वाले में पॉजिटिव होता है, सॉरी ये प्लस है, और कॉसेक थीटा होता है रूट थ्री बाई टू। कमेंट करो फटाफट भैया, सेकंड वाले में साइन पॉजिटिव होता है, एक बार दिखा दूं,
के माध्यम से क्या करेगा आपको शब्दों के आभूषण के
ये रहा सेकंड। आई थिंक सबको क्लियर है,
शब्दालंकार कहलाएगा, यानी
ठीक है। तो ऐसे आपको वैल्यू आनी चाहिए।
किया जाएगा और उभयालंकार है शब्द और अर्थ किसी से भी किया जा सकता है। उभय का मतलब होता है तो शब्द और अर्थ किसी से भी किया जा सकता है, ठीक है ना।
चलिए
तो सबसे पहले हम बात करेंगे आपकी शब्दालंकार पर। तो शब्दालंकार के अंतर्गत हम आपको पांच भेद पढ़ाएंगे, तीन ही मैक्सिमम आपको
ज्यादा नहीं है, आ, छोटा है थोड़ा सा और क्वेश्चन पूछो। Radian degree conversion, radian degree conversion कभी कभार बाई चांस क्वेश्चन पूछ ले, आया तो नहीं है, बाई चांस पूछ ले। पाई रेडियन को रिप्रेजेंट करते हैं सी से, सी का मतलब है सर्कुलर मेजरमेंट, वृत्त का। पाई सी बराबर होता है 180 डिग्री, वन सी पाई सी बराबर होता है 180 डिग्री, तो वन सी बराबर होता है 180 अपॉन पाई। तो वन डिग्री को कन्वर्ट करना हो, देखो तो रेडियन को अगर डिग्री में कन्वर्ट करना हो 180 अपॉन पाई से मल्टीप्लाई, और डिग्री को अगर उल्टा करना हो पाई अपॉन 180 मल्टीप्लाई। सिंपल सा लॉजिक है, ठीक है। अब जैसे मैं इसको दिखाता हूं, रेडियन को अगर डिग्री में कन्वर्ट करना हो 180 अपॉन पाई से मल्टीप्लाई, रेडियन डिग्री को अगर रेडियन में कन्वर्ट करना हो पाई अपॉन 180 से मल्टीप्लाई। आप इससे भी याद रखो तो भी आसान है, पाई रेडियन 180 डिग्री के बराबर होता है, खत्म कहानी। ये एक निकालना हो तो इसको नीचे नीचे आओ, ये एक निकालना हो तो इसको नीचे ले जाओ, सिंपल सा लॉजिक।
इसमें क्या होता है, इसमें व्यंजन वर्ण
दूसरा, सबसे पहले जैसे pi five pi by three radian कितना होगा, तो मैंने अभी बताया एक रेडियन होता है 180 डिग्री, पाई रेडियन होता है 180 डिग्री, तो एक रेडियन 180 अपॉन के पाई, तो पाई बाई थ्री 180 अपॉन के पाई, पाई से पाई कैंसिल, 300 डिग्री।
इसमें क्या होता है, क्या होती है, आवृत्ति होती है पीछे के और ऐसा होगा तो आवृत्ति होगी, यदि आगे आगे नहीं होगी, और अगर पीछे हो रही है तो पीछे नहीं होगी, ऐसे नहीं कहीं आगे कहीं पीछे लगे।
बोलो हाँ या ना, बताइए, ये पूछ लिया जाता है कभी कभार।
और अलंकार अगर आपको देखना हो तो आगे क्या दिया गया होगा, तो आगे आपको वर्णों की
आइए एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। फोर पाई बाई पंद्रह कितने बराबर है?
पीछे वर्णों की आवृत्ति हो रही होगी।
फोर पाई बाई पंद्रह, तो फोर पाई बाई पंद्रह को कैसे लिखेंगे? फोर इंटू पाई अपॉन पंद्रह, वन एट्टी अपॉन पाई, पाई से पाई, बारह चौका अड़तालीस, फोर्टी एट डिग्री।
पर भी लिखता हूँ, कुल कुंडल, कुल कुंडल कानन मोर, कुल कुंडल कानन मोर,
बोलो, आई थिंक आप समझ पा रहे हैं।
ये मोर।
रिवर्स करना हो,
अभी आप यहाँ पर देखेंगे कुल का भी का का का
जैसे 11 डिग्री 15 मिनट को ध्यान रखना, मिनट के रिप्रेजेंट करते हैं, ये ये मिनट का रिप्रेजेंट होता है। एक डिग्री में 60 मिनट होते हैं और एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं। तो दो बार रिप्रेजेंट करोगे, डैश लगाओगे तो सेकंड है, एक बार लगाओगे तो वो मिनट है।
गोर की
तो 11 डिग्री 15 मिनट को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? 11 डिग्री 15 मिनट होता है 15 अपॉन साठ। बोलो यस और नॉट?
और की अजीब
15 अपॉन साठ, क्योंकि मुझे कन्वर्ट करना है उसको। तो ये हो गया eleven one by four, eleven four जा forty four, forty five by four degree.
यहाँ पर
Comment करो हाँ या ना,
ये आपको क्या सकते हैं, एक वर्ण की आवृत्ति आगे हो तो आगे, पीछे हो तो आपकी वर्ण की आवृत्ति हो जाएगी, ये आप ध्यान रखेंगे।
बोलिए।
इसके अलावा यहाँ पर ध्यान
अब डिग्री को कैसे कन्वर्ट करेंगे? फिर वही पुराना फंडा, 180 भाई एक पाई रेडियन होता है 180 डिग्री
जैसे इसके लिए कहा
और एक डिग्री होता है पाई अपॉन 180, तो ये हो गया पाई अपॉन 180,
क्यों धन
तो 45 फोर जा 180, पाई बाई 16।
धन और पूत सपूत को क्यों धन
कमेंट करो, बोलो।
तो क्यों धन
Type number next, value putting based question, थोड़ा सा स्टैंडर्ड है लेकिन बाई चांस पूछ लिए जाए तो इसको देख लेते हैं।
दोबारा से अलग अलग अर्थ नहीं निकल रहा है।
वैल्यू पुटिंग बेस्ड क्वेश्चन कैसे आते हैं बाई चांस? अगर आपको बेसिक फंडा याद है, जो मैं बोल रहा हूं वो माइंड में सेट कर लो। अगर केवल और केवल साइन और कॉस आपके एंगल में है, वैल्यू पुटिंग कहीं भी पुट करके निकाली जा सकती है। वैल्यू पुटिंग में कौन से क्वेश्चन करने हैं, कोई भी क्वेश्चन किए जा सकते हैं। अगर केवल और केवल साइन और कॉस है क्वेश्चन में, मैं अभी बताऊंगा एग्जांपल, तो थीटा हमेशा जीरो पुट कर दो। वैसे पुट कुछ भी कर दो लेकिन आसानी हो जाएगी इससे। कोई बोले सर जीरो की पुट करो, तीस पुट करो, कुछ भी पुट करो, फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इससे आसानी हो जाएगी। अगर साइन और कॉस है तो थीटा हमेशा जीरो पुट करिए हमेशा।
और इसके बाद स्नेह दोनों में कंफ्यूज
और अगर साइन और कॉस भी है या साइन और कॉस के अलावा कोई और है, साइन और कॉस भी है या साइन और कॉस के अलावा कोई और है, टेन है, सेक है, कॉसेक है, कॉट है, या साइन और कॉस भी है और कोई और है, तो थीटा हमेशा 45 पुट करो। सर क्यों, हम तो 60 पुट करेंगे, आसानी क्वेश्चन को करने के लिए पुट करो, आंसर किसी पे भी आ जाता है। याद रखिए एंगल आप कुछ भी पुट कर सकते हैं, लेकिन वन अपॉन जीरो या जीरो अपॉन जीरो नहीं बनना चाहिए, क्योंकि ये कॉन्ट्राडिक्शन प्रेजेंट करता है, कॉन्ट्राडिक्शन हो जाता है जो अनडिफाइंड वाली सिचुएशन होती है।
तो यहाँ पर जब सार्थक आ रहा होगा तो जितनी बार अर्थ होती है, तो दो बार तो वो दोनों बार लिखा हुआ होगा,
चलिए फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं क्वेश्चन है ए बराबर टेन थीटा माइनस का कॉट थीटा, बी बराबर साइन थीटा प्लस के कॉस थीटा।
वहां ऐसा नहीं होना चाहिए।
मुझे निकालना है ए स्क्वायर प्लस के फोर बी स्क्वायर माइनस वन। तो मैंने कहा जब साइन और कॉस है एक ही क्वेश्चन में और किसी ने एंट्री मार ली तो थीटा कितना पुट करेंगे 45। बस अब देखो ए बराबर tan forty five one, cot forty five one, one minus one zero, sine forty five one by root two, one by root two, one by root two, one by root two, two by root two, that is root two. कहानी खत्म।
काली घटा का
ए मतलब जीरो प्लस के फोर, बी मतलब रूट टू का स्क्वायर टू माइनस वन का whole square one, right answer four. Comment करें फटाफट, यस और नॉट.
दो बार उपयोगी है, ठीक है ना।
बोलो बोलो बोलो,
काली घटा का घमंड घटा, तो दो बार घटा का उपयोग किया गया और दोनों बार अलग अलग अर्थ है, यानी कि जितनी बार तुम अर्थ चाहिए उतनी करना, ऐसा होती है।
क्या क्लैरिटी है?
ये बात काली घटा घटा का मतलब यहाँ पर बादल के लिए है, घमंड घटा
चलिए एक क्वेश्चन और ले लेते हैं, आ जाइए।
के लिए
इसमें बहुत अपर लेवल के भी क्वेश्चन है, लेकिन हमें वहां तक जाने की नीड नहीं। अब देखो थीटा बराबर कितना हो गया 45, तो एल बराबर cosec 45 sine 45, cosec 45 root two होता है, साइन 45 वन बाई रूट टू होता है, आंसर कितना होगा वन बाई रूट टू।
इसी प्रकार से तुमने लिखा
आप क्वेश्चन करने से पहले इसको पॉज करो और इसको ट्राई करो। एन बराबर सेक 45 रूट टू होता है। मैं इसमें आपके साथ बहुत सारे प्रैक्टिस के क्वेश्चन डाल दूंगा, वो आप खुद ट्राई करते रहना।
वो तीन बेर खाती है, तीन बेर
Minus cos sec 45 root two one by root two और ये हो गया वन बाई रूट टू।
बार से तीन बेर खाती थी,
L और एन बराबर है तो आप वैल्यू पुट कर सकते हो one upon two, one upon two, ये भी one upon two, one by two, one by two, तीन और एक चार, चार बाई चार, राइट आंसर वन।
क्या हो जाएगा, तीन बेर खाती है, उसकी बात ठीक है ना, उसकी बात हो रही है, ठीक है।
बोलिए
तुमने लिखा ऐसे
ठीक है बच्चा। आइए इसमें जो भी बच्चा देखो, हो सकता है हम ये वन शॉट वीडियो है, हम इसमें एक प्रॉब्लम आती है क्वांट में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आती है डाउट की। अगर आप चाहते हैं कि आपके एक एक डाउट क्लियर हो, सारे कंसेप्ट क्लैरिटी हो, तो बच्चा उसके लिए आपको महापैक वगैरह में एनरोल कर सकते हैं, स्पीड से अपने सिलेबस को कंप्लीट कर सकते हैं, मॉक टेस्ट मिल जाएगा, बुक मिल जाएगी, पीडीएफ मिल जाएगी, ई बुक मिल जाएगी और फिर मेंटरशिप मिल जाएगी, हम अच्छे से गाइड कर पाएंगे। ठीक है बच्चा, अगर आप चाहते हैं फाउंडेशन बैच तो ये भी है और ये आपका एम्बिशन बैच भी है। I think आप इसको समझ पा रहे हैं।
ठीक है बच्चा, आइए मान लो क्वेश्चन और लेते हैं इस टाइप का वैल्यू पुटिंग का, root two plus under root two plus under root two plus two cos four theta, इसने वैल्यू, अब या तो मैं इसको डिटेल में सॉल्व करूं या मैंने कहा था खाली कॉस या खाली साइन होगा थीटा जीरो पुट करेंगे, जैसे जीरो पुट करते कॉस जीरो वन, दो दो चार का रूट दो, दो दो चार का रूट दो, आंसर दो।
तो ये है आपका
अब वो वैल्यू इसमें भी पुट करनी पड़ेगी, कॉस जीरो ये तो हो नहीं सकता, दो आना चाहिए, ये आंसर है दो, साइन जीरो जीरो होता है, ये भी जीरो होता है, तो राइट आंसर सी। कमेंट करो फटाफट यस और नॉट, बोलो
और श्लेष नहीं होता। यमक में जितनी बार तुम्हें अर्थ चाहिए उतनी बार वो शब्द को यहाँ पर एक ही बार उनको उसको काम कर लेगा।
बोलिए बोलिए,
ये शब्द
ठीक है।
क्या कहा जाए कि पकड़ा
इनवर्स फंक्शन बेस्ड क्वेश्चंस,
ठीक है ना, दो अर्थ हो गए वहाँ श्लेष अलंकार होता है,
बस इनवर्स फंक्शन बचे और बच्चे आपके फॉर्मूला बेस बचे,
दो से अधिक भी दे सकता है, ठीक है ना, दो ही दे ये भी जरूरी नहीं है, दो से अधिक भी दे सकता है,
ठीक है। दो चीजें बची हैं, इनवर्स और फॉर्मूला।
ठीक है ना, दो से अधिक भी अर्थ दे सकता
इनवर्स किसको बोलते हैं? इनवर्स इसको बोलते हैं, जैसे A square minus B square होता है, A minus B A plus B, sec square theta minus tan square theta बराबर होता है, तो इसको ब्रेक कर सकते हैं sec theta minus tan theta sec theta plus tan theta. तो सेक थीटा माइनस टेन थीटा बराबर, अगर sec theta plus tan theta A मान लोगे तो दूसरा वाला one upon A, that is the inverse function.
है। यहाँ सोबरन को क्या
दूसरा तो सेक थीटा माइनस टेन थीटा बराबर ए होगा तो sec theta plus tan theta one upon A, या sec theta plus tan theta A होगा तो sec theta minus tan theta one upon A, that is called inverse function.
जब सभी सोबरन को ढूंढत फिरत तब व्यभिचारी को
बताइए यस और नॉट। आगे देखिए cosec theta minus cot theta बराबर वन, तो cosec theta minus cot theta into cosec theta plus cot theta बराबर वन, तो cosec theta plus cot theta A तो cosec theta minus cot theta बराबर वन अपॉन ए, या फिर cosec theta minus cot A बराबर कॉट थीटा बराबर ए होता तो cosec theta plus cot A one upon A.
जो है वो दर्दों मतलब लोग वाहवाही करेंगे कितने शब्द बढ़िया बढ़िया शब्द लिखे हुए हैं।
Simple सा लॉजिक है। आइए sec theta plus tan theta बराबर के थ्री है तो कॉस थीटा कितना होगा, तो sec theta plus tan theta, तो ये इनवर्स फंक्शन में आएगा, तो sec theta minus tan theta बराबर वन अपॉन थ्री, दोनों को ऐड कर दें, जैसे ऐड करोगे थीटा से थीटा कैंसिल, तो टू सेक थीटा बराबर three plus one upon three, तीन तीन नौ, टेन बाई थ्री, तो सेक थीटा बराबर फाइव बाई थ्री, तो कॉस थीटा बराबर थ्री बाई फाइव।
तीन प्रकार आसान राजस्थान के मुझे बड़ा अच्छा मैंने पढ़ा हुआ है तो वो तो मुझे पता हुआ है, लेकिन जो मैंने उनके शब्दों को गढ़ा है, शब्दों को बहुत मतलब वो शब्द नहीं पढ़े हैं आपने, और उन शब्दों को जब मैंने देखा तो अगर ये सोचने लगे कि मैं ये सोचता हूँ, ऐसे बढ़िया शब्दों के लिए उसको क्या सुबह अच्छे शब्दों को देख के
बोलो यस और नॉट, कोई डाउट? आ जाइए लास्ट टाइप है फॉर्मूला बेस।
व्यभिचारी का मतलब जिसका
बच्चा फॉर्मूला बेस, फॉर्मूला बेस में देखो बच्चा कुछ कहा नहीं जा सकता कब कौन से फॉर्मूला आ जाए, बड़ा अनडिसाइडेड से सिचुएशन है। एक बार हम टाइप को डिसाइड करके बता सकते हैं कि ये आएगा नहीं आएगा, फॉर्मूला में कुछ कहा नहीं जा सकता, तो कुछ कुल मिला के फॉर्मूले तो आपको पढ़ने पड़ेंगे। पहला मैं सीधा स्पीड से फॉर्मूला बताऊंगा। सबसे पहला फॉर्मूला होता है sine A plus B, sine A cos B plus cos A sine B. Number two sine A minus B, sine A cos B minus cos A sine B.
Number one. Number two, cos A plus B cos A cos B minus sine A sine B, cos A minus B cos A cos B plus sine A sine B. ये फॉर्मूला तो आपको पढ़ने पड़ेंगे, वैसे इनको बनाने का प्रूफ है लेकिन आपको इनको पढ़ने पड़ेंगे। अब देखिए कैसे करते हैं। यदि मैं इक्वेशन नंबर वन जो पहले इक्वेशन और टू को जोड़ दें, वन और टू को, तो बनता है two sine A cos B, funda होता है sine A plus B plus sine A minus B, sine A plus B plus sine A minus B. Number next, अगर नंबर नेक्स्ट इक्वेशन तीन और चार को जोड़े तो फंडा बनता है टू कॉस ए कॉस बी बराबर cos A plus B plus cos A minus B. Number next, A plus B बराबर सी, इसकी सारी पीडीएफ बच्चा वहां मिल जाएगी। ए प्लस बी को सी मान ले, ए माइनस बी को डी मान ले, तो ऐड करेंगे तो ए बराबर C plus D by two और बी बराबर C minus D by two. इसको इक्वेशन पांच में पुट कर देते हैं तो फंडा आता है two sine A cos B, एक ने इसमें फंडा पुट कर रहे हैं equation number five C, two sine A cos B sine A plus B plus sine A minus B पांच में, तो फंडा आता है two sine C plus D divided by two cos C minus D divide by two, that is the C plus D. और sine C plus D sine C plus sine C plus sine D क्या आ गया two sine C plus D divide by two cos C minus D divide by two. फॉर्मूले हैं, फॉर्मूले देखने पड़ेंगे, उनका कुछ नहीं पता कब क्या आ जाए। Cos C plus cos D, two cos C plus divide by D divide by two cos C minus D divided by two. कई जगह डी माइनस सी भी लिखा होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आइए, कॉस टू होता है cos square A minus sine square A, यह होता है two cos square A minus one, यही होता है one minus two sine square A. Cos two A यही होता है one minus tan square A upon one plus tan square A. ठीक है बच्चा, sine two A two sine A cos A, sine two A होता है two tan A upon one plus tan square A, या फिर साइन टू ए होता है two tan A upon one plus tan square A.
हल करके भी हल के
आगे चलिए, tan A plus B tan A plus tan B upon one minus tan A tan B, tan A minus B tan A minus tan B upon one plus tan A tan B, tan two A two tan A upon one minus tan square A. आगे चलिए, साइन थ्री होता है चौंतीस, three sine A minus four sine cube A, cos three होता है four cos cube A minus three cos A, sine की पावर फोर थीटा प्लस कॉस की power four theta one minus two sine square theta cos square theta, और साइन की पावर सिक्स थीटा कॉस की power six theta one minus three sine square theta cos square theta. फंडे पे आते हैं सीधा सीधा क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है one plus one upon cos theta plus one upon cot theta और वन अपॉन कॉस थीटा, तो सीधा सीधा है, आ, कैसे भी कर लो, ऊपर ले जाओ, ये हो गया सेक थीटा, ये हो गया टेन थीटा, ऊपर ले जाए सेक थीटा, ये हो गया टेन थीटा, तो ये हो गया sec theta sec square theta tan square theta बराबर होता है वन। कमेंट करो फटाफट, यस और नॉट, बोलो,
अब आपका वक्रोक्ति अलंकार, ठीक है ना। हाँ, अब आ जाते हैं वक्रोक्ति अलंकार।
क्लैरिटी।
तो वक्रोक्ति अलंकार क्या होता है?
आइए
बड़ा आसान होता है, मजा भी आता है।
एक क्वेश्चन और देख लेते हैं।
तो तो हो सकता है यहाँ पर
Five upon sec square theta
और जिनके हम पढ़ लोग
two upon, तो फाइव ऊपर पहुंचेगा, ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा,
वक्रोक्ति अलंकार जो है वो वक्र धन स्त्री से बना वक्र
टू। तो याद रखना सेक स्क्वायर थीटा या cosec square theta minus cot square theta बराबर वन, तो cosec square theta cot square theta plus one cosec square theta, और जब ऊपर पहुंचेगा साइन स्क्वायर थीटा, ये हो जाएगा थ्री साइन स्क्वायर थीटा,
ठीक है ना? हाँ भाई, तीन साल की देखो, चलो
तो हो जाएगा five cos square theta plus five sine square theta, five common one, right answer five. Comment करिए फटाफट यस और नॉट, बोलो
एक बार तुम कुछ कहना चाह रहे हो, मगर उसका तुम गलत मतलब निकाल रहे हो, इसको कहते हैं वक्रोक्ति। ठीक है, इसको कहा जाता है वक्रोक्ति।
क्लियर।
वह बात किसी एक आदमी से कही जाए और सुनने वाला ऐसे ही याद रख ले, उसमें परिभाषा केवल हमें उसका मतलब याद रखना होता है।
चलिए ये क्वेश्चन होमवर्क है, ये होमवर्क में आंसर का आंसर देना।
ये नहीं है
पीडीएफ कहाँ मिलेगी? पीडीएफ बच्चा वहीं मिलेगी, मैं आपको बता रहा हूँ। कम्युनिटी पर जाओगे, कम्युनिटी पर अड्डा टू फोर सेवन की ऐप पर, कम्युनिटी पर Quantitative Aptitude विवेक रावत के नाम से ग्रुप है, वो ज्वाइन कर लेना, वहाँ आपको पीडीएफ मिल जाएगी। मैं लास्ट में बता दूं फटाफट, आप फाइनल टेस्ट दे रहे हैं, ऑल कोर्सेज में जाएंगे, यहाँ ऑल कोर्सेज यूजी पीजी में जाएंगे, और यहाँ है CUET ug वाला, यह है लैंग्वेज एंड general test वाला। जैसे यहाँ जाएंगे, हाँ बिल्कुल, एक बच्चा पूछा प्रतिज्ञा में क्लास होगी, क्यों नहीं होगी बच्चा, छह बजे क्लास होती है मेरी। आप जाएंगे प्रतिज्ञा में, यहां जाएंगे प्रतिज्ञा वाले में, जीटी के लिए प्रतिज्ञा प्लस है जिसमें पीवाई क्यू मिल रहा है। आप प्रतिज्ञा या प्रतिज्ञा प्लस जो मर्जी चाहे उसमें एनरोल कर सकते हैं। इसमें आपको तीन बुकें, बारह ई बुक, सबसे बड़ी बात टेस्ट सीरीज, जिस बच्चे ने टेस्ट सीरीज नहीं ली है मैं अभी बता रहा हूं सेपरेट टेस्ट सीरीज कैसे मिलेगी। कोड अप्लाई करेंगे Y six nine six S, Y six nine six S, Y six nine six S, खतरनाक तरीके से मैं अप्लाई करके इसमें तुरंत एनरोल कर लो। जिसका डोमेन वाले बच्चे हैं हमारे, यहां जाएंगे साइंस अड्डा पे जाएंगे, जो डोमेन वाले हैं बाय now पे जाएंगे, अप्लाई करेंगे Y six nine six, Y six nine six S, confirm confirm confirm. दूसरा, अगर कोई बच्चे ने जी वो नहीं लिए टेस्ट सीरीज, तो यहां देखिए ये दिख रहा है टेस्ट सीरीज के नाम से, ये आपका सब कुछ टेस्ट सीरीज है। प्रतिज्ञा टेस्ट सीरीज आपका तीस ऑफलाइन, चालीस ऑफलाइन, ये सारे ऑनलाइन टेस्ट, चालीस ओ एम आर, जबरदस्त तरीके से टेस्ट है बच्चा। आइए तो आप सीधा सीधा जाएंगे टेस्ट सीरीज के अप्लाई करने के लिए बोलेंगे S six nine six, S six nine six, S six nine six, S six nine six. ठीक है बच्चा, चलिए इतना रखते हैं, कल मिलेंगे बहुत जल्दी। बहुत बढ़िया, बढ़िया, चलो बहुत बढ़िया, ट्राई करो रोज मार्क्स इंप्रूव हो धीरे धीरे।